ये जो सीखने और सिखाने का एक नया सफ़र, एक नया सिलसिला जो चल पड़ा है, बहुत ही खूबसूरत है। और इस लॉकडाउन ने हम लोगों को एक नया मौका दिया है कि आज हम लोग कुछ नई चीज़ सीखें। तो आज फिर मैं चैप्टर नंबर 14 के साथ हाजिर हूँ, जिसमें हम डेली रूटीन यानी हमारे रोज़मर्रा के जो भी एक्शंस होते हैं उसको हम सीखेंगे। और ये बोलना बहुत ही आसान है। और सबसे पहले लेक्चर से मैंने सिर्फ जिस चीज़ पे फोकस किया है वो है वर्ब यानी एक्शन। तो हमें सिर्फ ये जानना है कि कौन कौन से एक्शन वर्ड्स हैं यानी वर्ब हैं, हम उससे बहुत आसानी से सेंटेंसेस बना सकते हैं। और यहाँ पे अब हम प्रोनाउन का यूज करके वर्ब को उसके साथ ऐड करेंगे। तो आइए देखते हैं इस चैप्टर में हमें क्या सीखना है। तो सबसे पहले एक बार मैं फिर से आपको बता दूं कि प्रोनाउन क्या होता है। जो भी नाउन होता है उसके जगह पे इसको यूज किया जाता है। नाउन का मतलब क्या है? नेमिंग वर्ड, कोई भी वर्ड जिससे किसी नेम को डिफाइन करते हैं। तो नाउन जो है एक नेमिंग वर्ड होता है और प्रोनाउन जो है उस वर्ड की जगह यूज किया जाता है। जैसे अगर हम राम कहते हैं तो राम की जगह अगर हमने वह यूज किया है, उसका नाम यूज करने के बजाय उसके प्लेस पे अगर हमने यूज किया है वो, तो वो जो है प्रोनाउन है। जैसे अगर मेरा नाम अशरफ जमाल है और मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस करता हूं और मैं कहता हूं कि मैं, तो अशरफ जमाल की जगह जो वर्ड यूज हुआ मैं यूज हुआ, तो ये एक प्रोनाउन है। तो प्रोनाउन जो है एक वर्ड होता है जो नाउन के प्लेस पे यूज होता है। तो आइए अब उससे हम जो है डेली रूटीन के सेंटेंसेस कैसे बताएंगे, कैसे बनाएंगे। अगर सपोज मैं अपने बारे में कुछ भी, अपना जो मेरा रोज का रूटीन है, अगर उसके बारे में मुझे बताना है तो मैं कैसे शुरू करूंगा, आइए देखते हैं। तो अगर आप हर रोज सबसे पहला एक्शन क्या करते हैं, आप वहां से सोचना शुरू कीजिए। जैसे सबसे पहले इंसान सो के जगता है, तो यहां पे हम सबसे पहले वर्ब यूज करें wake up. I wake up, मैं जगता हूं। गेट अप, मैं उठता हूं। आई गेट अप, मैं उठता हूं। तो वेक अप और गेट अप में क्या डिफरेंस है? वेक अप नींद से जगना और गेट अप बिस्तर से उठना, यानी आप जब जग चुके हैं तो उसके बाद आप यूज करेंगे I get up. Brush, brush करना। आई ब्रश टीथ, मैं दांत साफ करता हूं। आई ब्रश माई टीथ, मैं अपने दांत साफ करता हूं। वॉश, वॉश मीन्स धुलना। आई वॉश फेस, मैं चेहरा धोता हूं। आई वॉश माई फेस, मैं अपना चेहरा धोता हूं।
बेथ, नहाना। टेक बाथ, नहाना। टेक शावर, नहाना। ये तीनों वर्ब हम यूज करते हैं। आई बेथ, मैं नहाता हूँ। आई टेक बाथ, मैं नहाता हूँ। आई टेक शावर, मैं नहाता हूँ। ड्रेस अप या गेट ड्रेस्ड। गेट ड्रेस्ड या ड्रेस अप ये फ्रेजल वर्ब है। तो फ्रेजल वर्ब इसका मीनिंग क्या है? कपड़े पहनना। आई ड्रेस अप, मैं कपड़े पहनता हूं। आई गेट ड्रेस्ड, मैं कपड़े पहनता हूं। हैव ब्रेकफास्ट, मैंने पहले भी बताया था, ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर, इसके लिए हम जो वर्ब यूज करते हैं हैव। आई हैव ब्रेकफास्ट, मैं नाश्ता करता हूं। गो, जाना। गो टू स्कूल, स्कूल जाता हूं। आई गो टू स्कूल, मैं स्कूल जाता हूं। स्टडी, अध्ययन करना। लर्न, सीखना। आई स्टडी, मैं अध्ययन करता हूं। आई लर्न माई लेसन, मैं अपना सबक सीखता हूं। Have lunch, I have lunch, मैं दोपहर का भोजन करता हूं। आई हैव माई लंच, मैं अपना दोपहर का भोजन करता हूं।
कम बैक, वापस आना। आई कम बैक, मैं वापस आता हूँ। I come back from school, मैं स्कूल से वापस आता हूँ। चेंज, बदलना। Change dress, I change dress, मैं ड्रेस बदलता हूँ। I change my school dress, मैं अपने स्कूल ड्रेस बदलता हूँ। टेक रेस्ट, आराम करना। आई टेक रेस्ट, मैं आराम करता हूँ। प्ले, खेलना। आई प्ले गेम, मैं गेम खेलता हूँ। स्टडी, अध्ययन करना। कंप्लीट होमवर्क, होमवर्क कंप्लीट करना। आई स्टडी, मैं अध्ययन करता हूँ। आई कंप्लीट होमवर्क, मैं होमवर्क पूरा करता हूँ। हैव, लेना। Have dinner, I have dinner, मैं रात का खाना खाता हूँ। Sleep, I go to bed and sleep.
So again the last slide to say thank you. So please, please, please like, subscribe and share this video. Thank you.